Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस वक्त मैं आपके लिए कैंडल वैक्स रीडिंग करने जा रही हूँ गाइस। सो आज की रीडिंग कैंडल वैक्स के ज़रिए होने वाली है। सो, कैंडल के ज़रिए जानेंगे आपके पर्सन का हाल, उनकी एनर्जीज़ को कि क्या कहती है उनकी एनर्जी आपके लिए, क्या होगा आगे आपके रिलेशनशिप में, अभी इस वक्त आपके रिश्ते में क्या हो रहा है। पास्ट की भी एनर्जीज़ को चेक करके बताऊंगी और फ्यूचर में आपके रिलेशनशिप में क्या होगा। Current energies आपके पार्टनर की आपके लिए क्या है, वो आपसे क्या चाहते हैं, जो भी चीज़ें आएंगी कैंडल में सारी की सारी मैं चेक करके आपको बताने वाली हूँ। चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। जनरल कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है, जिसके साथ मैच करे वो देखे, अगर मैच नहीं करता है तो आप इस रीडिंग को छोड़ सकते हैं। तो चलिए अभी स्टार्ट करेंगे। रीडिंग देखने से पहले, करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप अपनी चंद्र राशि के बेस पर इस रीडिंग को देख सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है आपके पर्सन की चंद्र राशि मून साइन यानी, तो आप उनके नेम के हिसाब से जो भी राशि बनती है उस राशि के बेस पर आप इस रीडिंग को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी राशि नहीं मिल रही है और आपको राशियाँ मैच नहीं कर रही हैं तो आप इसकी जो एनर्जीज़ होती हैं आपको वो एनर्जीज़ खुद ब खुद फील हो, हो जाएगी अगर आपकी रीडिंग होगी तो। तो आप उस एनर्जी से इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर रीडिंग आपके साथ मैच नहीं करी, एनर्जीज ही मैच नहीं करी, तो रीडिंग भी मैच नहीं करेगी। तो सारा खेल एनर्जी का ही होता है, बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली होती है ये एनर्जी। तो इस वक्त क्या एनर्जीज़ हैं, आगे के टाइम में क्या एनर्जीज़ बन रही हैं, उन सारी ही चीज़ों पर फोकस डालने वाली हूँ मैं। तो चलिए चेक करेंगे। सो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तक मैं कैंडल को लाइट कर लेती हूँ। मैंने कैंडल को लाइट कर लिया है और अब एनर्जीज़ की देखने की बारी है कि क्या एनर्जीज़ हैं। सो चलिए स्टार्ट करेंगे। फोकस कीजिएगा आप कैंडल की लाइट के ऊपर। ऊर्जा तो दिख रही है मुझे, बहुत तेज़ ऊर्जा दिख रही है, पर कैंडल में जो लाइट आ रही है वो ऐसा लग रहा है जैसे किसी के कंट्रोल में है ये एनर्जी। कंट्रोलिंग एनर्जीज को रिप्रेजेंट कर रही है इस वक्त की ऊर्जा, इस वक्त की एनर्जीज।
आपके पर्सन, ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर स्ट्रेस में दिख रहे हैं मुझे। उनके डिसीज़न लगातार चेंज हो रहे हैं, अप एंड डाउन्स की तरफ उनकी एनर्जीज हो रही है। आज ऊर्जा बहुत तेज़ हो रही है, एनर्जीज बहुत तेज़ हो रही है। आप लॉ देख लीजिएगा, आपको लॉ समझ में आ जाएगी कि लॉ कितनी तेज़ है। ये स्वयं प्रभु जो है, यूनिवर्स जो है, अब इस वक्त सपोर्ट कर रहे हैं। इस वक्त ब्रह्मा शक्तियाँ जो ब्रह्मांड की हैं वो यहाँ पर अवेलेबल है। इस वक्त एंजल साइन दे रही हैं, मांग लीजिएगा जो मांगना है आपको, एंजल साइन दे रही हैं। आप लॉ को देख सकते हैं, ये कितनी तेज हो रही है इसकी ऊर्जा। चमत्कार, मैजिक, मैजिक, मैजिक। आपके पर्सन की एनर्जीज आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बन रही है। इस वक्त एनर्जीज में जो मैं देख पा रही हूँ, ऐसा लग रहा है इस एनर्जीज को देखकर कि बहुत जल्द आपका कोई बड़ा सपना, कोई ड्रीम्स आपका पूरा होने वाला है। बहुत ज़्यादा निराश अगर आप हो रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको इस वक्त ऊर्जा मिलना स्टार्ट हो गई है। आपके लाइफ में एक पॉजिटिव ऊर्जा को मैं आते हुए देख रही हूँ। कहीं कहीं मैं ऐसा भी देख रही हूँ कि लगातार आप जो है बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो गए हो, या बहुत ज़्यादा इस वक्त आपका जो फोकस है वो ईश्वर की तरफ बढ़ता जा रहा है, आध्यात्मिक की तरफ, स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपका फोकस बढ़ता जा रहा है। आपके पर्सन की एनर्जीज को देखकर ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके पर्सन जो है वो आपके लाइफ में दोबारा से लौट कर आना चाहते हैं। उनकी फीलिंग्स आपके लिए बहुत तेज़ी से हो रही हैं और इस वक्त की जो ऊर्जा है उसके हिसाब से कंट्रोल करने की कोई कोशिश बहुत ज़्यादा कर रहा है आपके रिलेशनशिप को, लेकिन एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा शांत, बहुत ही ज़्यादा इस वक्त फ्लो में जाती हुई दिखाई दे रही है। मतलब कहीं ना कहीं अगर कोई कंट्रोल कर रहा है तो ये एनर्जीज कंट्रोल में नहीं होगी। आपके पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए बहुत ज़्यादा मुझे इस वक्त ऐसी दिखाई दे रही है जैसे कि आपके पर्सन ने कोई बड़ा सा स्टेप या कोई बहुत बड़ा कोई फैसला, कोई डिसीज़न मन ही मन ले लिया है। ये इंसान जिसके लिए आप रीडिंग देख रहे हो, अगर ये पर्सन आज आपसे दूर जा चुका है या फिर आपको ऐसा फील हो रहा है कि भाई अब तो ये रिलेशनशिप टूट ही जाएगा, बिखर ही जाएगा, इनका रिश्ता तो कहीं और जुड़ चुका है, या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं, तो मैं यकीन के साथ कहती हूँ कि ये पर्सन आपके लाइफ में लौट कर आएंगे।
इनकी भावनाएं आपके लिए बहुत प्योर हैं, बहुत ही प्योर, बहुत ही सॉफ्ट। पिछले काफ़ी टाइम से मुझे कुछ लोगों का करियर भी बहुत ज़्यादा अफेक्टेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसा लग रहा है कि करियर में कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नकारात्मकता आ रही है या फिर करियर में कुछ उतार चढ़ाव हो रहे हैं, मन में कुछ शंका करियर की तरफ से लगी हुई है, चिंताएं लगी हुई हैं और कोई सपना है आपका, कोई ड्रीम जॉब है आपका या ड्रीम करियर है, आप वो पाना चाहते हो, लेकिन माइंड इस समय आपका खुद का कंट्रोल में नहीं हो रहा है और हर वक्त एक निगेटिव निगेटिविटी सी आपको फील होती रहती है। चीज़ों को ठीक भी होती हैं लेकिन वापस से एनर्जीज़ रुक जाती है, ऐसा यहाँ पर एनर्जीज़ कह रही है। लेकिन मैं वही एनर्जीज़ को आगे फ्लो में जाते हुए भी आपकी देख रही हूँ। आगे आने वाला समय आपके करियर के लिए बेहतर साबित होगा। अगर आप किसी बिजनेस में जाना चाहते हो, जैसे मैं इस तरह मैं इस वक्त देख रही हूँ कोई ऑनलाइन बिजनेस बहुत तेज़ी से आपके माइंड में अगर चल रहा है या कोई ऐसा बिजनेस है जो आप बहुत जल्द से जल्द आप स्टार्ट करने वाले हो या ऐसा लग रहा है आपको, तो कहीं ना कहीं या स्टार्ट करना चाहते हो तो उसमें सफलता का योग मुझे बहुत तेज़ी से दिखाई दे रहा है। रिलेशनशिप की बात करूं जहां तक मैं, रिश्ता तो आपका जुड़ चुका है आपके पर्सन के साथ, लेकिन इस वक्त आपके रिलेशनशिप में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स है। हालांकि ये पर्सन की फीलिंग्स तो आपके लिए लविंग दिख रही हैं, ये चाहत चाहत तो है इस इंसान की आपके लिए, लेकिन अपनी मन की इच्छाओं को ये पर्सन दबा रहे हैं और कहीं ना कहीं ये दबाव में भी है, बर्डन में है, मन की एनर्जीज़ को दबा कर रखे हुए हैं। फीलिंग्स एनर्जीज़ आपकी ग्रो होती हैं, डेवलप होती हैं, बट वो एनर्जीज़ कहीं ना कहीं वापस से टूट जाती हैं, ऐसा मैं यहाँ पर होते हुए देख रही हूँ। आप लोगों के बीच में जल्द से जल्द कोई डिसीज़न होने वाला है, कोई बात होने वाली है अपने और अपने रिश्ते को लेकर। बहुत जल्द आपके पर्सन आपसे बात करने वाले हैं। अगर उन्होंने आपको ब्लॉक भी करके रखा हुआ है तो अनब्लॉक करके आपसे बात करेंगे। ये पर्सन इस वक्त काफ़ी ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस ले रहे हैं। इनकी इस एनर्जीज़ को भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इन्हें बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं, अंदर से इन्हें बहुत ज़्यादा तोड़ रही हैं।
साइलेंस एनर्जीज इन पर्सन की आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे कहीं किसी ने इनको बहुत तेज़ी से धोखा दिया है और वो चीज़ों को ये आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। मैं इनकी एनर्जीज़ को यहाँ पर ये भी देख रही हूँ कि इनकी फीलिंग्स आपके साथ जुड़ रही हैं, इनका प्यार आपके साथ जुड़ रहा है, लेकिन लगातार कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो इनके माइंड को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही हैं या कुछ ऐसी चीज़ें भी दिख रही हैं जिनमें इन्होंने अपने आप को खुद को रोक रखा है। जैसे कि मतलब होता है ना कि हम खुद को रोक लें, खुद पर हम कंट्रोल कर लें कि नहीं ऐसा नहीं करना है, या फिर बर्डन में है या फैमिली के उसमें है पूरी तरीके से, तो जो फैमिली बोलेगी उसके हिसाब से चलना है, लेकिन खुद की इच्छाओं को बाहर ना आने दें, डेवलप ना होने दें। तो वही चीज़ भी यहाँ पर मुझे आपके पर्सन में दिख रही है कि उनकी उनकी भावनाएं तो आपके साथ जुड़ी हैं, काफ़ी पसंद करते हैं ये पर्सन जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हो, आ, लेकिन इस वक्त इनका रवैया आपके लिए बदला हुआ है। इनके आ, बात करने का तरीका आपसे बिल्कुल आपके लिए बदल गया है। अपनी कोई भी भावनाएं, कोई भी फीलिंग्स आपको साथ शेयर नहीं कर रहे हैं। आ, उल्टा जब आप अगर इनसे बात करना चाहोगे तो ये रिस्पॉन्स नहीं देंगे या फिर कुछ इस तरीके से बात करेंगे जिससे आप बहुत ज़्यादा खुद से स्ट्रेस में चले जाओगे। लगातार मेरे को पॉजिटिव वाइब्रेशन मिल रही हैं आपके पर्सन की तरफ से, लेकिन जब तक कोई भी एनर्जीज, ये देखिए पॉजिटिव वाइब्रेशन, पॉजिटिव एनर्जीज, लगातार पॉजिटिव एनर्जीज मिल रही हैं लगातार, ठीक है। बट सम एनर्जीज नेगेटिव है, तो मीन्स हो सकता है कोई थर्ड पर्सन इशू हो आपके बीच में। इन पर्सन के साथ भी कहीं कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि पास्ट में इन पर्सन के साथ कोई चीट किया है, किसी ने धोखा दिया है इन पर्सन को, या किसी के साथ आ, इन पर्सन की बातचीत थी, रिलेशनशिप था, या कुछ ऐसा था इनकी पर्सन की लाइफ में पास्ट में जिससे बहुत ज़्यादा ये स्ट्रेस में पहले चले गए थे। लेकिन जब से आपके साथ इनकी ये मिले हैं, जब से आप इनके कांटेक्ट में आए थे, तब से इनकी चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर होने लगी थी, ठीक होने लगी थी और काफ़ी ज़्यादा आप इनके लिए लकी थे, जिससे इनकी लाइफ में ना बड़े बड़े चेंजेस भी आए थे, इनकी करियर में, इनके खुद पर, मतलब अच्छा अच्छा ग्रोथ कर रहे थे ये। लेकिन अभी कुछ टाइम से, पिछले कुछ महीनों से आ, ये पर्सन बड़े चेंज से हो गए हैं, जो कि आपके साथ ना तो ठीक से बात कर रहे हैं, ना ही आ, आपके साथ कांटेक्ट कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा आपको इग्नोर कर रहे हैं। तो जो इफ़ेक्ट है वो कहीं ना कहीं निगेटिव भी हो सकते हैं और कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं आप लोग के बीच में जो मिसअंडरस्टैंडिंग को भी बता रही हैं।
आप किसी चाइल्ड को टेक केयर कर रहे हो, मुझे ऐसा लग रहा है आप में से, क्योंकि जनरल रीडिंग है तो सभी के साथ एक चीज़ मैच नहीं करेगी, लेकिन हाँ कुछ साइन मिल रहे हैं कि आप या आपके पर्सन भी हो सकते हैं कि किसी चाइल्ड को टेक केयर भी कर रहे हो, रिलेशनशिप से रिलेटेड भी प्रॉब्लम्स हैं, करियर से रिलेटेड भी प्रॉब्लम्स हैं। इस वक्त आपकी लाइफ में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, मैं इस चीज़ को देख रही हूँ। मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा है और आपके पर्सन को किसी ने बहुत ज़्यादा मिसगाइड भी करके रखा हुआ है, ये चीज़ भी यहाँ पर शो हो रही है कैंडल वैक्स में। लेकिन आज कैंडल वैक्स में मुझे आपके पर्सन की तरफ से जो ऊर्जा मिली है, उस ऊर्जा में ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्द आपका मिलन होगा और ये पर्सन कुछ भी हो, मतलब कहीं ना कहीं ईश्वर आपको मिलाएंगे। ये पर्सन की ऊर्जा आपकी तरफ आती हुई आज मुझे दिखाई दी है इस वक्त, तो ये बहुत पावरफुल ऊर्जा हो सकती है आपके रिश्ते के लिए। उनके मन की इच्छा, आपके पर्सन की मन की इच्छा, अंतरात्मा की जो इच्छा है वो आपके साथ कनेक्ट कर रही है। खामोश है, साइलेंस है, बोलने पर रिस्पॉन्स पॉजिटिव नहीं आ रहा है। अगर आप उनसे, क्योंकि साइलेंस एनर्जीज है, बट अगर आप उनसे कुछ बोलोगे तो वो आपको रिस्पॉन्स ऐसा मिलेगा जो अनएक्सपेक्टेड, मतलब इग्नोरिंग रिस्पॉन्स या फिर कुछ ऐसा रिस्पॉन्स जो मतलब आप चाहते हो वो रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा होगा अभी इस वक्त। इन पर्सन का जो अल्फ़ाबेट है मैं बता देती हूँ, मुझे जो कुछ अल्फ़ाबेट दिखाई दे रहे हैं कि नाम किससे स्टार्ट हो रहा है या फिर ये अल्फ़ाबेट उनके सरनेम में भी आ सकता है, उनके नेम में भी आ सकता है। तो सबसे पहले मैं ए बोलूँगी, अल्फ़ाबेट ए, के, पी, आर है, एस है, एन है, अल्फ़ाबेट एल, वाई है, जेड है, अल्फ़ाबेट टी, ई है, ओ है, आर है, एस है। सिंबल बन रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर एंजल साइन दे रही है, फिर अगेन एंजल साइन दिया है, again and again positive sign दे रही हैं एंजल्स आपको। एच है, पी और एन है, तो ये अल्फ़ाबेट यहाँ पर मुझे यहाँ पर दिखाई दिए हैं। Again and again angel sign मिल रहे हैं और ये बहुत पावरफुल साइन है। I don't know कि किसकी किसकी रीडिंग है और ये कौन देख रहे हैं। आज की रीडिंग एक बात मैं बोलूँगी, बहुत ही भाग्यशाली लोग आज इसकी रीडिंग को देख रहे होंगे। जिनके भाग्य में तरक्की हो रही, आने वाले समय में तरक्की होगी, जिनके भाग्य में आगे आने वाले समय में लव लाइफ अच्छी होगी, जिनका रिलेशनशिप बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आगे आने वाले समय में उनकी कोई बहुत बड़ी इच्छा पूरी होने वाली होगी। आज मेरी रीडिंग वही व्यक्ति देखेगा।
या इस रीडिंग तक अगर आप पहुंच चुके हो और आपको मिल चुकी है तो समझ लो कि आपके जीवन में एक विशेष परिवर्तन होने वाला है। आपके भाग में कुछ ऐसा होने वाला है आगे के टाइम में जिसमें बहुत ज़्यादा हैप्पीनेस हो। हो सकता है कि कोई बड़ी विशेष इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। तो यहाँ पर मुझे अभी इतने ही साइन मिल रहे हैं। अभी मैं कुछ टैरो कार्ड से देख लेती हूँ एनर्जीज़ को। तो चलिए अभी नेक्स्ट एनर्जीज़ को चेक करेंगे और राशियाँ मैं आपको बता दूंगी। नाम ले लीजिएगा आप दोबारा से एनर्जीज़ में अपने पर्सन का। ओके, देखिए मैं बराबर आपको इस चीज़ के लिए आज बोल रही हूँ लगातार, मतलब जब से मैंने कैंडल वैक्स एनर्जीज़ को रीड किया है देन तभी से मैं आपको सेलिब्रेशन और कुछ कोई बड़ी इच्छा या कुछ ऐसी चीज़ को आज मैं होते हुए देख रही हूँ। तो टैरो कार्ड भी हमें इसी चीज़ को बता रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ है ऐसा आपकी लाइफ में जुड़ने वाला है, जुड़ने जा रहा है, जिसमें समटाइम्स ऐसा होता है ना कि हम सोचते सोचते हैं कि अरे ये चीज़ कैसे पूरी हो सकती है, अरे ये तो मैंने बहुत बड़ी चीज़ सोच ली है, अरे कैसे ये इंसान मुझे मिल सकता है, या फिर ये मेरी इच्छा कैसे पूरी हो सकती है, है ना। तो ये बात याद रखिएगा, जिस टाइम से हम कोई भी इच्छा करते हैं, अगर ईश्वर को वो मंजूर है, ठीक है, या फिर वो इच्छा कोई ऐसी इच्छा नहीं है जो जिसमें किसी का अहित आप कर रहे हो, या ऐसी इच्छा जिसमें सिर्फ आपका अच्छा है और किसी का कोई कोई नुकसान नहीं है, और आप किसी अपने के लिए खुशी मांग रहे हो ईश्वर से, तो जिस वक्त आप वो इच्छा करते हो तो ईश्वर खुद आपको जुट जाते हैं उस इच्छा को पूरा करने में आपके लिए, ठीक है। और सच मानिएगा गाइस, टैरो कार्ड रीडिंग में जो एनर्जीज मुझे दिख रही है आज की, वो बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिख रही है। तो मतलब कोई विशेष इच्छा भी आपकी पूरी हो सकती है आगे आने वाले टाइम में, जिसमें आपको ये जिस चीज़ का हो सकता है कि आपको आज बिलीव ना हो, या फिर आप आप जिस जिस कंडीशन में है, जिस जो जिस चेंज में आप हैं, तो आप सोच रहे हो कि पता नहीं ये चीज़ कैसे होगी। लेकिन कभी-कभी कहते हैं ना कि जब ईश्वर देने पर आता है या जब ईश्वर की इच्छा होती है तो हमारी सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। तो वही चीज़ आप आप समझ लीजिएगा। हो सकता है कि आपको किसी मैरिज की कुछ आपका हो कि आपका पर्सन के साथ ही आपकी मैरिज हो, ये कोई बड़ी विशेष इच्छा हो, या फिर कोई ऐसा पार्टनर है ना जो जिसको आप चाहते हो, बहुत दिलों से चाहते हो, है ना, दिल से चाहते हो, और वो भी आपके साथ जुड़ा हुआ है, बट सडन ही वो आपके साथ नो कांटेक्ट में आ गया, क्योंकि ऐसा कार्ड में यहाँ पर शो हो रहा है। और आज प्रेजेंट को आप देख रहे हो कि आपका प्रेजेंट बहुत डिस्टर्ब हो रहा है, क्योंकि पास्ट आपका बहुत अच्छा था इसी पर्सन के साथ, काफ़ी उम्मीदों भरा पास्ट था, बट प्रेजेंट में चीज़ें बिल्कुल उल्टी हो गई। जो सी पास्ट में थी, मिलना जुलना, बात करना, घूमने भी कहीं कहीं गए हो, ऐसा टैरो कार्ड में दिख रहा है कि आप कहीं घूमने भी गए हो इनके साथ, या कुछ प्लान आपने किया है, बड़ी प्लानिंग की है घूमने की, बाहर सेटल होने की, वो चीज़ें भी यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। बट प्रेजेंट में सिचुएशन ऐसी हो गई है कि आज कुछ भी मतलब आपके हिसाब से नहीं चल रहा है, आपके हिसाब से नहीं हो रहा है। लेकिन फ्यूचर जो मुझे दिखाई दे रहा है वो फ्यूचर बहुत खूबसूरत दिखाई दे रहा है। फ्यूचर में एनर्जीज बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव आपकी होने वाली है और कहीं ना कहीं जिस इंसान के लिए आज आप तड़प रहे हो या जिस इंसान को पाना चाहते हो, ये पर्सन खुद, क्योंकि इनकी जो मैंने एनर्जीज़ को मैं देख रही हूँ, इनकी एनर्जीज़ को देखो तो इस वक्त ये भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में है, क्योंकि अगर नो कांटेक्ट है या फिर आपके साथ मान लीजिए कांटेक्ट ही है, आप सेम वर्किंग प्लेस में हैं या फिर सेम कुछ ऐसा है आपका कि आप मिल रहे हो, जुल रहे हो, लेकिन बातचीत नहीं हो रही है आपकी पहले की तरह, तो अंदर ही अंदर ये पर्सन भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में है, क्योंकि ये व्यक्ति आपके साथ अपने रिलेशनशिप को आगे लेकर जाना चाहता है। इसको आप में वो खूबियाँ, वो हैप्पीनेस में दिखती है जो ये चाहता है, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं दिल से कनेक्शन है आपका और ये पसंद बहुत ज़्यादा करते हैं आपको, लेकिन फिर भी फिर भी आ, कुछ ऐसी नकारात्मकताएं हैं या कुछ ऐसी बाउंडेशन है इनके ऊपर, कुछ ऐसी बर्डन है इनके ऊपर जिससे ये अपनी चीज़ों को आपसे हाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज़ भले ही दिख रही है, बट मैं फिर अगेन एंड अगेन इस चीज़ को रिपीट करूँगी कि आज की रीडिंग आज की रीडिंग जिसको मिलेगी बड़ा ही भाग्यशाली होगा वो इंसान, और आपका भाग्य आपसे भी तेज़ दौड़ेगा। और जिस स्थिति में आज आप हो, जिस स्ट्रेस में आप हो, उससे बाहर निकलोगे और आपके लाइफ में आगे आने वाले टाइम में आपका पर्सन का साथ भी होगा और वो सारी खुशियाँ जो आप डिज़र्व करते हो वो आपको सारी की सारी एक के बाद एक एक मिलती चली जाएंगी। ऐसा यहाँ पर टैरो कार्ड में एनर्जीज मिल रही है मुझे। सो so, और कुछ एनर्जीज़ को देखूंगी। यहाँ पर गिल्ट भी है और ये गिल्ट में भी अपनी बात आपके साथ शेयर ना कर पाने का है आपके पर्सन को। ये जो गिल्ट आप देख रहे हो और ये स्ट्रेस का कार्ड आप देख रहे हो, तो ये दो कार्ड मेरे सामने आए हुए हैं, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर इस चीज़ को गिल्ट कर रहे हैं इस वक्त कि वो आपके साथ अपनी बातों को शेयर नहीं कर पा रहे हैं, जबकि चाहते हैं वो आपके साथ अपनी भावनाओं को, अपनी बातों को शेयर करना। सो, राशियाँ बताऊंगी मैं, ठीक है आपको, और नाम ले लीजिएगा आप अपने पर्सन का। तो राशियाँ मैं बता देती हूँ आपको, मैं दो कार्ड और ले लेती हूँ अगेन एंड अगेन, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। आ, तुला, मेष, कन्या, कुंभ, मिथुन, कैंसर, जेमिनी, मकर, धनु, सिंह और वृश्चिक राशि। ये राशियाँ यहाँ पर मुझे दिख रही हैं। वैंड्स की एनर्जीज है जो कि स्ट्रॉन्ग एनर्जीज को रिप्रेजेंट कर रही है, बट लेकिन वहीं पर ही क्वीन ऑफ सोर्ड्स भी आ चुकी है जो कि आपके रिश्ते को लगातार डिस्टर्ब करने की कोशिश करी जा रही है। ऐसा यहाँ पर टैरो कार्ड कह रहे हैं कि कोई क्वीन ऑफ सोर्ड्स है जो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रही है आपके रिश्ते में, लेकिन मैं फिर भी बोलूँगी कि वैंड्स है तो कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग है इनका कनेक्शन आपके साथ। जब किसी का कनेक्शन किसी के साथ स्ट्रॉन्ग होता है तो फिर वो कनेक्शन जुड़कर ही रहता है। उस कनेक्शन को जुड़ने में डिफ़िकल्टीज़ होती हैं। मैं ये भी बता देती हूँ आपको कि आज जो डिफ़िकल्टीज़ आपको आ रही हैं, प्रॉब्लम्स आपको आ रही हैं, वो कहीं ना कहीं एनर्जीज़ की वजह से ही हो रहा है। क्योंकि जब कोई भी चीज़ कहते हैं ना सत्य, सत्य जो है वो जब भी कोई बताता है तो कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो इंसान के मन में होने लगती हैं, है ना। तो यहाँ पर यही चीज़ मुझे आपके पर्सन की दिखाई दे रही है कि वो ट्रूनेस है ना उनकी, वो आपको कहीं ना कहीं दिखाई देगी। उनकी सत्यता है यही कि वो ट्रू लव है उनका आपके साथ, जो कि इस वक्त एनर्जीज़ में आ रहा है। सो राशियाँ मैंने आपको बता दी हैं, कार्ड को डिफाइन मैं कर लूँगी। और मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अगर आप मुझसे Tarot card reading करवाना चाहते हैं या अपॉइंटमेंट Tarot card reading का लेना चाहते हैं तो आप मेरा नंबर नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इस नंबर के अलावा मेरा कोई भी नंबर नहीं है। तो गलती से भी, भूल के भी किसी भी इंस्टाग्राम, फेसबुक या किसी अदर नंबर पर कांटेक्ट ना करें, क्योंकि वो मैं नहीं हूँ। मेरा नंबर है सिर्फ मैं जो अपने मुंह से बोल रही हूँ, nine five four zero one one nine six five zero. आप इंडिया के बाहर है तो आप इसमें प्लस नाइन वन लगा लीजिएगा। एंड रिपीट कर देती हूँ मैं अपना number nine five four zero one one nine six five zero, only for message, no call. क्योंकि आप मैसेज के थ्रू आप मेरी सपोर्टिंग टीम से बात करेंगे। अगर अपॉइंटमेंट अवेलेबल होगा इस वक्त इस टाइम पर तो वो आपको ज़रूर अपॉइंटमेंट दे देंगी। बाकी का सारा शेड्यूल वो आपको समझा देंगी, बता देंगी, जो भी मेरी सपोर्टिंग टीम है। तो ये जो नंबर दिया गया है, जो नंबर मैंने बोला है मुँह से अपने, इस नंबर पर मैसेज के थ्रू आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। और इसके अलावा कोई भी नंबर ऐसा नहीं है जिसमें आप पेमेंट कर दें या अपॉइंटमेंट ले लें, क्योंकि वो मैं नहीं हूँ, वो कोई फेक हो सकता है। तो चलिए अभी डिफाइन कर लेते हैं इन कार्ड्स को, क्या कहती हैं आगे की एनर्जीज।
देखिए समटाइम्स क्या होता है ना कि हम जब भी कुछ चीज़ों को करते हैं, कोई इच्छा करते हैं या फिर आ, तो वो कहीं ना कहीं कभी कभी डिफ़िकल्टीज़ होती हैं। तो इस वक्त आपके रिश्ते में भी ना मुझे डिफ़िकल्टीज़ बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही हैं। मतलब आप अपनी मंजिल पर पहुंचोगे लेकिन उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ मुझे दिख रही हैं, ठीक है। और वो डिफ़िकल्टीज़ हो सकती हैं थर्ड पर्सन की वजह से, मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से और इन्वॉल्वमेंट जो कि यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जीज़ के रूप में दिख रही है। क्वीन ऑफ सोर्ड्स की जो ये एनर्जीज़ आ रही है, किंग ऑफ सोर्ड्स की जो एनर्जीज़ आ रही है, ये कहीं ना कहीं एक पावरफुल एनर्जीज़ के रूप में यहाँ पर शो हो रही है। मतलब बहुत ही ज़्यादा पावरफुल एनर्जीज़ ये इंसान दे रहा है, जिसलिए आपके रिश्ते में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। लेकिन सबसे बड़ी ताकत मैंने हमेशा बताया आपको एंजल्स की होती है, यूनिवर्स की होती है, इससे बड़ी पावर किसी की नहीं हो सकती। तो यहाँ पर रिकवरी का कार्ड है आपके लिए, ये कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड नज़र आ रहा है मुझे यहाँ पर, जो कि आपके रिश्ते में एक नई ऊर्जा को लेकर आएगा। जब भी आपको ये रीडिंग मिलेगी उस वक्त से, उस टाइम से एनर्जीज आपकी चेंज होना शुरू हो जाएंगी और आपकी लाइफ में एक पॉजिटिविटी जो है वो धीरे धीरे आना शुरू हो जाएगी। एक टाइम ऐसा आएगा आपके लाइफ में जो सारी प्रॉब्लम्स जो है वो आपके एक एक करके दूर हो जाएंगी और जो आप पाना चाहते हो या जो डिज़र्व आप करते हो वो चीज़ आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगी। पॉजिटिव बहुत ज़्यादा रहें क्योंकि आज की एनर्जीज भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। So I hope so guys connect की होगी मेरी ये रीडिंग। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि मैं अपने हर सब्सक्राइबर्स के लिए यूनिवर्स से प्रार्थना करती हूँ कि मेरे जो भी सब्सक्राइबर्स हैं ईश्वर करे उनकी मनोकामना पूरी हो और उनका रिलेशनशिप ठीक हो जाए। मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे व्यूवर्स और and take care, bye bye.